हेलो दोस्तों आज हम किसी भी POJO class Plain Old Java Object Class का JUnit कैसे लिखते हैं वो सीखेंगे तो जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने एक POJO class बनाई हुई है जिसमें मैंने कुछ methods लिखे हुए हैं जैसे मुझे किसी number का absolute value निकालनी है तो उसका मैंने method लिखा हुआ है square का area निकालना है उसका method लिखा है rectangle का area निकालना है उसका method लिखा है ऐसे ही मैंने और भी methods इसमें लिखे है अब मुझे इन सभी methods का code coverage करना है JUnit के through तो मैं वो कैसे करूँगा तो पहले तो मुझे JUnit file बनाते कैसे हैं वो मैं आपको बताता हूँ आप देख सकते हैं यहाँ पर file का option आता है मैं Eclipse यूज़ कर रहा हूँ आप कोई भी IDE यूज़ कर सकते हैं ठीक है तो मैं पहले file पर click करूँगा file पर new का option आता है उस पर click करूँगा अब यहाँ आप देख सकते हैं JUnit Test Case तो जब मैं इस पर click करूँगा तो यह मुझे पूछेगा कि आपको कौन सी file का बनाना है कौन सी file का बनाना है और उसका path क्या रखना है तो मुझे particular इस file का JUnit बनाना है और उसका नाम यह रखना है तो मैं इसके बाद finish पर click कर दूँगा तो ये मेरे JUnit फाइल बना देगा लेकिन मैंने पहले से ही JUnit फाइल बना रखी है इसलिए मैं अभी इसको कैंसल कर रहा हूँ तो जो ये JUnit फाइल बनाएगा वो एक्चॉल में सेंपल फाइल होगी उसमें कोई कोड नहीं होगा वो केवल प्लेस फाइल होगी तो उसको हमें मोडिफाई करना होता है तो JUnit लिखने से पहले उसका basic rule जानना बहुत जरूरी है उसका basic rule ये कहता है कि जिस भी class का हमें JUnit लिखना है पहले तो हमें उस class का object बना लेना चाहिए जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने उस particular class का object बनाये हुआ है फिर उस object के through हम उसके जितने भी public methods हैं उनको invoke करते हैं तो जैसे मेरा पहला method है get absolute value मुझे किसी number का absolute value निकालनी है तो उसका मैंने JUnit कैसे लिखा है जब भी किसी class का हमें JUnit लिखना होता है तो उसमें हम add the rate test annotation लगाते हैं उसके बाद हम JUnit के कुछ particular methods होते हैं asset equal हुआ, asset null, asset not null, asset not same ऐसे अन्य बहुत method होते हैं JUnit जो हमें provide करता है तो अभी के लिए मैंने asset equals का use किया है इसमें हम क्या करते हैं asset equals पे जहों hover करेंगे तो यह हमें खुद बता देगा हमारे बास दो parameters इसमें होंगे एक होगा expected और एक होगा actual expected पहले आता है और actual बात में आता है ठीक है for example मुझे जिस method का मुझे JUnit लिखना है उसमें मैं जो data पास करूँगा वो actual data होगा वो expected नहीं होगा वो actual data होगा ठीक है तो actual data for example मैंने minus 1 actual data अपने method मा पास किया है अब मैं चाहता हूँ कि ये method minus 1 का मुझे absolute value मिले minus 1 की absolute value क्या होगी 1 होगी इसी तरीके से अब मैंने दूसरा एक और check लगाया है asset not same तो हम मैं minus 2 की absolute value निकाल रहा हूँ और उसको compare कर रहा हूँ expected value से ठीक है तो अब आप देख सकते हैं कि minus 2 का absolute value तो 2 आएगा जो की 1 के equal नहीं है तो इसी लिए ये not same में qualify का जाएगा ठीक है अभी हम दूसरा scenario भी ले ले लेते हैं ये negative number का absolute value निकाला था अभी positive numbers का देख लेते हैं तो यदि हम positive numbers का absolute value निकालेंगे तो वो वही same number आएगा 2 का 2 ही आएगा उसके बाद अब हम दूसरे एक और method का देख लेते हैं जैसे कि मुझे square का area निकालना था तो square का area का हमने जो यहाँ पर method बनाया है हम उसको object के थूँ इन्वोक कर रहे हैं तो वो भी हम actual में पास करेंगे 2 का square value कितना होगा वो हमें पता है 4 आएगा 5 नहीं आएगा ठीक है तो यह not same और equals यह हमारे यहाँ पर qualify हो रहे हैं अभी चलिए अब हम इसको validate भी कर लेते हैं अभी तो मैंने आपको JUnit लिखने का process बता है अब हम अपने JUnit को जो हमारा code coverage है वो कितना है हम इसको validate कैसे करें तो validate करने के लिए हम पहले तो जिस भी method का JUnit test coverage करना चाहते हैं हम उस पर double click करेंगे फिर right click करेंगे right click करके आप देख सकते हैं यहाँ पर coverage as का option आता है हम उस पर जाएंगे और यहाँ पर JUnit test select कर लेंगे तो यह हमें इस particular method का coverage बता देगा कितना हमारा code इसका coverage है और यदि हमारा coverage 80% से उपर है तो इसका मतलब हमारा यह method बिलकुल जैसा कि आप देख सकते हैं हमारा JUnit code coverage हो चुका है हमने केवल अभी method 1 का run किया था test get absolute value 1 इस method का JUnit रन किया था और यह हमारा successful रहा है इसमें कोई ना तो error आई है ना कोई failure रहा है तो हमारा test case बिलकुल ठीक लिखा हुआ है अब हम इसका code coverage रहो देख लेते हैं code coverage के लिए आप देख सकते हैं नीचे coverage का एक panel आ जाता है हम main class पे अपने पे जाएंगे हमारी main class का path है models के अंदर वो file लिख लिख हुई है इस particular method का हमारी class के लिए coverage 7.8% है अब हम पूरी class का ही एक बार JUnit run कर लेते हैं code coverage राइट क्लिक करेंगे हम फिर से और coverage as JUnit करते हैं इस बार हमने method को select नहीं किया है हमने पूरी class को select किया है तो इस बार जो coverage आएगा वो हमारी पूरी class का आएगा particular method का नहीं आएगा आप देख सकते हैं मेरे सारे के सारे test case successful रहे हैं यहाँ पर कोई भी test case मेरा fail नहीं हुआ है इसका मतलब मेरा code बिल्कुल ठीक काम कर रहा है मेरा JUnit ठीक लिखा हुआ है और हम अपनी JUnit का coverage देख लेते हैं कितना percent coverage आया है यहाँ पर आप देख सकते हैं और अब मैं इस चीज को cross verify करने के लिए अपनी class पर भी जाऊँगा तो यह आप देख सकते हैं green green का मतलब pass होता है successful होता है और यदि अगर partial success होता तो yellow line आती और अगर fail होता तो red line आती तो मेरा JUnit बिल्कुल ठीक लिखा हुआ है मेरी पूरी class का code coverage बिल्कुल ठीक है अब जैसा कि मैंने आपको rule पहले बताया था मैं एक बार फिर से repeat करना चाऊँगा जिस भी class का हमे JUnit लिखना होता है हम पहले तो उसका object बनाते हैं object बनाने के बाद हम उस class के जिस भी method का हमे code coverage करना है हम उसको invoke करते हैं उसमें हम actual parameters पास करते हैं और फिर actual parameters पास करने के बाद हम expected value से उसका comparison करते हैं यह basic rule है JUnit को लिखने का अब मैं आपको एक method का JUnit और explain करना चाऊँगा उससे आपको और clarity मिलेगी मैं आपको add list method का JUnit explain करता हूँ JUnit explain करने से पहले मैं आपको method दिखा दिता हूँ मैंने method क्या लिखा हुआ है मैंने एक add list method बनाया है जिसका type list of string है उसमें मैंने दो parameter पास किये है पहला parameter है वो list of string ही पास कर रहा हूँ और दूसरा parameter के वल string है तो अब इस method में अब इस method में मैं क्या कर रहा हूँ इस method में मैंने जो list of string है पहला parameter है उसमें मैंने second parameter को भी add कर दिया है मतलब A list जो दूसरा A list जो मैंने पास किया है add list method में उसमें मैंने B string भी add कर दिये तो चलिए अब इसका हम JUnit समझ लेते हैं तो पहले तो जैसे मैंने आपको पहले बताया है कोई भी method का JUnit जो हम लिखते हैं तो हमें add the rate test annotation लगाना होता है और basic rule है कि हम उस class का object बनाएं और उस object से उस method को invoke करें आप देख सकते हैं मैंने assert equal method लिखा हुआ है जिसमें मैंने expected value को actual value से compare किया है उसमें हम parameters pass करके जो हमें value मिलती है वो actual value होती है और expected value हम खुद बनाते हैं expected value हम comparison के लिए बनाते हैं तो आप देख सकते हैं मैंने expected value के लिए एक list object बनाया है क्योंकि हमारा type actual value का जो type है वो list of string है तो expected value का type भी वही होना चाहिए list of string ठीक है अब मैंने एक list create करी है जिसमें मैंने कुछ objects डाल दी है तो आप जैसा कि देख रहे हैं कि हमारा पहला जो list है जो a है उसमें हमने जो आप जैसा कि देख सकते हैं add list method में हमने पहले parameter list का ही पास किया है और दूसरा parameter string का है तो उसके लिए भी मुझे एक list बनानी होगी क्योंकि list में ही मैं एक string को add करूँगा तो मैंने उसके लिए भी एक और list बना दी है ठीक है अब जो मेरी list बनी है उसमें मैंने एक object डाल किया है dog ठीक है अब यह compare करेगा मेरी list को compare करेगा जो मैंने ऊपर list बनाई थी उससे यह compare करेगा और अगर यह दोनों same रहे expected value एक्चुल के बराबर आया तो हमारा SIte equal method successful रहेगा वरना यह fail कर जाएगा अब मैं आपको JUnit को debug कैसे करते हैं वो भी एक बार explain कर देता हूँ तो मान लीजिए मुझे अपनी class add list class को ही debug करना है तो मैं यहाँ पर double click करके एक debug point add कर दूँगा अब मैं अपने बापस JUnit पर जाऊँगा और यहाँ अपनी जिस method को मुझे debug करना है उस पर मैं right click करूँगा और यहाँ पर debug as JUnit test करूँगा अभी यह debug mode में JUnit को run कर रहा है A में मेरी क्या list है apple, banana और cat और B में क्या है dog अब इसको हम JUnit से compare कर लेते हैं तो मैंने एक li list बनाई थी जिसमें आप देख सकते हैं मैंने 3 parameter add करे हैं 3 string add करी है apple, banana, cat ठीक है और dog मैंने add किया है as a B मैंने dog add किया था तो इसलिए इसने आपको इसलिए आप देख सकते हैं A और B इसने जो frame किया है वो मेरे equals method में जो मैंने object call किया है इसके corresponding ही इसने वो parameter वहाँ पे show कर दिया है अब मैं इसको F6 करूँगा मनलब step over करूँगा तो आप देख सकते हैं अब मेरी A की value क्या होगी A की value अब इसने कर दी है apple, banana, cat, dog क्योंकि अब मैंने B A में add कर दिया है तो इसका मतलब मेरी जो नई list है वो क्या होगी apple, banana, cat, dog अब चलिए इसको expected से compare करते हैं expected से जब हम इसको compare करेंगे तो मेरी ये list क्या रखती है इस list में apple, banana, cat, dog है इसलिए मेरा expected और actual यहाँ पर similar है इसलिए ये मेरा JUnit successful है तो इस परकार हम JUnit को debug भी कर सकते हैं मैं आसा करता हूँ कि आपको पोजो क्लास को कैसे debug करते हैं कैसे JUnit में code coverage देखते हैं कैसे JUnit लिखते हैं इस इन सब का idea लगया होगा धन्यवाद